विकाव भीया यह सामने फ्रेंट कैम्वरा लगा हुए प्रेंट लगा हुए अधर के अधर करता हम बस भाइब यह जो आप मेरे हाथ में देख रहा है यह यह सांप एक चैकड़ कील बैक देभी चैकड़ कील बैक है इसकी उम्र लगभग होगी मेरे हिसाब से चैया साथ मेन बस इससे ज़्यादा बड़ा नहीं है और यह देख रहे हैं आप इसका साइज कित्ता हुआ होगा डेल फुट यह बढ़ जाता है छे आसपास तक हो जाते हैं लेकिन नॉर्मली आपको यह चार फिट के आसपास चार से चार से पांच फिट के बीच में ही मिलेंगे ठीके ना इस तुन भी यह उग्र हो सकता था लेकिन इस तुन बहुत शांत है शांत पता नहीं है मुझे नहीं वालूं बच्चे जब डंडी से यहां छेड रहे थे तो लोग बता रहे हैं यह बहुत अपना अटेकिंग मोन में था दात खोल ला था है क्यों बच्चों ऐसा ही कुछ था तो सब बतार दे बहुत कठा है बहुत कठा है तो मैंने इसको हाथ में पकड़ा मेंने का देखा जाएगा काटे का तो इसमें विश नहीं होता है हाला कि ऐसा कोई अच्छी बात नहीं उससे कठवाना क्योंकि इनके दाव मुव में बैक्टिरियास हो सकते हैं क्योंकि क क्या चीज़ तो यह आप देख रहे हैं इसका गाढ़ा रंग इस बात की साफ मतला आप तस्दीक कर रहा है कि छोटा है यह धीरे-धीरे इसके जो पैटन बना हुआ है यह थोड़े फैल जाएंगे चेक्स से बने होते हैं इसकी बोड़ी पर और इसकी मुंडी जो है पूर और ऐसा आज हमने लाइव पहले चेक कर रहा है पहली बार तो मैंने देखा कि दाल के देखते हैं यह चटनी बना दी होती ही इन्होंने लेकिन मारने नहीं दिया इने कुछ लोगों ने हमारे घर कई लोग हैं उन्होंने इसे मारने नहीं दिया और थोड़ी दूर से आके पर मैंने इसको पकड़ा अभी तुरण छोड़ देता हूं ज्यादा देर रोकने की क्या जरूत है इसको इसके लिए कोई डिबा बोतल जोले का इस्ताल नहीं कर रहा है इसे पकड़ा और एक लाइव डालकर इसको छोड़े दे रहा है बस तो आप लोगों से मैं सिर्फ ए आड़ी जूड़ी लग गई इतना यह फरक है और बाकी कुछ नहीं है तो इन्हें बिल्कुल भी नहीं बारे हैं साप कुछी जहरी ले होते हैं और अधिकतर साप जो है जहरी ले नहीं होते हैं इसका साइज आप देख सकते हैं यह च्छूटा साही है तो बस वीडियो को यह लेगे बच्चे यह बच्चे हैंडल कर रहे देशका यह सब दंडे से इधर से उधार कर रहे देशका कि हमारे बेड़े अगया है शेर कैसे कैसे होगा यह रिकॉर्ड हो गया रहे बस ठीक है इता ही बस काफी है